Hello everyone friends, welcome back to happy life happy life channel. कैसे हैं आप सब? होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सो, आज का वीडियो बहुत ही यूज़फुल है, तो एंड तक ज़रूर बने रहे वीडियो में। यहाँ पे मैं आज आपसे शेयर करने वाली हूँ कि घर के जितने भी जो फुट मैट्स होते हैं आप washing machine में कैसे धो सकते हैं। वैसे सबको पता है और जिसको नहीं पता आप उनके लिए ये वीडियो। तो जितने भी जो घर के मैट्स होते हैं वो कभी अच्छे क्वालिटी के होते हैं, जैसे कि ऐसे फ़र वाले या नॉर्मल टाइप के जो थ्रेड वाले इस टाइप के होते हैं ये वाले। तो हम सारे ही इस टाइप के जो फुट मैट्स होते हैं घर के, जिसके पीछे लेदर वगैरह लगी होती है, ये तो मेरी कैट ने ख़राब किया है, लेकिन washing machine में इन सारी चीज़ों को धो सकते हैं आसानी से बिना किसी मेहनत के। और मेरे पास जो है सैमसंग का फुल्ली ऑटोमेटिक washing machine है, जिसमें हैवी से हैवी कपड़े, ब्लैंकेट्स, फुट मैट्स और डेलिकेट से डेलिकेट्स कपड़े भी आराम से आप धो सकते हो। तो आज मैं ये फुट मैट्स को धोने वाली हूँ। बहुत ही इजी है, ना सोक करने का झंझट ना कुछ। तो यहाँ पे मैं जितने भी ये फुट मैट्स हैं वो सारे मशीन में डालूँगी एक एक करके। तो पंद्रह दिन में एक बार तो ये हम लोग को करना पड़ता है और इसको सोक करना पड़ता है बाल्टी वगैरह में, फिर इसको थोड़ी देर के बाद धोना पड़ता है। लेकिन मशीन में ऐसा कोई झंझट नहीं है, आराम से आप बस इसको डालो, इसमें डिटर्जेंट ऐड करो और बाकी का सारा काम आपका जो मशीन है वही कर देगा और आप रिलैक्स से दूसरे घर के काम कर सकते हो। तो यहाँ डिटर्जेंट डालने का ये जो बॉक्स है वो है। तो मैं यहाँ पे लिक्विड डिटर्जेंट यूज़ करूँगी, आप लिक्विड भी कर सकते हो, पाउडर डिटर्जेंट भी कर सकते हो और बहुत ही इजीली अपने जो ये काम है वॉशिंग के आप मशीन में कर सकते हो। यहाँ मैंने डायरेक्ट लिक्विड जो है मैट्स पे डाल दिया है मशीन में और अभी इसको ऑन कर लीजिए आप, स्टार्ट का बटन और ये जो पावर बटन है, फिर स्टार्ट का बटन आप कर लीजिए ऑन। और आपको मतलब एक हाफ एन आवर जो आपकी टाइमिंग से यहाँ दिखा देगा मशीन में। और आपके जो मैट हो या आप फुट मैट्स जो हैं या कपड़े हैं या कोई भी आप हैवी ब्लैंकेट है, डेलिकेट से डेलिकेट कपड़े सारे ही आप इस मशीन में धुल सकते हो। और बस इसको ऑन करना है, डिटर्जेंट ऐड करना है, बाकी का काम ये सारा जो है आप मशीन ही कर लेगा। और बहुत सारे जो मेरे फ्रेंड्स हैं वो सेमी ऑटोमेटिक ही यूज़ करते हैं, तो उनको थोड़ा मशीन मतलब लगता है कि फुल्ली ऑटोमेटिक जो है थोड़ा सा लेने में उनको एक मतलब कि कैसा होगा। तो मैं उनको सजेस्ट करूँगी कि जब भी वो परचेस करें fully automatic washing machine purchase करें, क्योंकि इसमें बहुत ही आपको जो वर्क कन्वीनियंस और टाइम सेविंग होता है। दूसरे काम आप कर सकते हो घर के, जब तक आपके ये आ, काम वॉशिंग का जो काम है वो सारा मशीन ही देख लेगा, बाकी का आप इस टाइम पे दूसरा काम कर सकते हो। और इसमें सारे ही ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से धुल के ये जो फुटमैट्स हैं वो तैयार हो गए हैं। और इनको मैं थोड़ा सा धूप में जो है वो सुखा लूँगी। ऑलमोस्ट ये ड्राई हो गए हैं, लेकिन इसमें जो मॉइस्चर है उसको जाने के लिए एक वन आवर मैं धूप में रख लूँगी और फिर इसको मैं अच्छे से यूज़ कर लूँगी। और अब कोई भी फ़र वाला हो या कारपेट हो, सारे ही इसमें आप वॉश कर सकते हो। तो बहुत ही कन्वीनियंट होता है ये, आपके टाइम को सेव करता है, आपके जो एनर्जी को सेव करता है। तो आप ज़रूर ज़रूर इस तरह से आप यूज़ करें। और अगर आपने नया मशीन लेने का सोचा है तो ज़रूर आप फुली ऑटोमेटिक ही लें। तो देखिए मैट्स कितने साफ़ सुथरे धुल के तैयार हो गए हैं। तो फ्रेंड्स मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, और अगर आप न्यू हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। तब तक के लिए बाय बाय।